Hello and welcome to Techinfo YT। तो इस वीडियो में हम MERN stack application को डिप्लॉय करने वाले हैं रेंडर पर। जैसा कि आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट देख सकते हैं render.com। तो पहले हम क्या करते थे, फ्री टियर के लिए जो है Heroku use करते थे। तो Heroku जो है फ्री नहीं है, तो हम क्या कर सकते हैं, रेंडर का यूज़ कर सकते हैं। इसमें भी देखिए हमको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। जैसे कि आप प्राइसिंग पर अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए इंडिविजुअल प्लान एक है जिसमें हमको जो है $0 पर होस्टिंग मिल जाती है। तो बेसिक अगर आपका जो भी हॉबी प्रोजेक्ट है या फिर अगर आप टेस्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप उसका यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत सिंपल है, आपको क्या करना है, सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करना है। उसके बाद में अगर आप साइक्लिक पर देखिए, इसका अल्टरनेटिव भी अपने पास अवेलेबल है cyclic.sh, उसका भी I think मेरे पास वीडियो है, चेक कर सकते हैं आप। प्लेलिस्ट पे जाइए, यहाँ से आपको जो है प्लेलिस्ट मिल जाएंगी होस्टिंग से रिलेटेड। देखिए यहाँ पर वेब होस्टिंग tutorials, तो यहाँ पर सारे के सारे होस्टिंग से रिलेटेड जो है वीडियोज़ है। अगर इस पर अगर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। देखिए MERN stack app deployment. पहले हमारे पास Heroku भी है, लेकिन Heroku का फ्री टीयर जो है ख़त्म हो चुका है, तो आप यहाँ पर साइक्लिक का यूज़ कर सकते हैं या फिर अभी जो हम रेंडर देखने वाले हैं तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो अच्छा, डिप्लॉयमेंट से पहले कुछ सेटिंग्स हमको हमारे एप्लीकेशन में करना पड़ती है। तो यहाँ पर मेरे पास एक डॉक्टर अपॉइंटमेंट सिस्टम है जो कि हमने MERN stack में क्रिएट किया था। तो ये सीरीज भी अगर आप देखना चाहते हैं तो आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। तो यहाँ पर हमारे पास प्रोजेक्ट है और इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरीके से, रूट में हमारे पास नोड है और फिर क्लाइंट के नाम से रिएक्ट की एप्लीकेशन बनी हुई है और इसमें हमारा सारा फ्रंट एंड का कोड है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले आपका जो क्लाइंट फोल्डर यानी रिएक्ट की एप्लीकेशन है उसको आपको बिल्ड देना है। बिल्ड देंगे और वो बिल्ड फोल्डर को हम क्या करेंगे, होस्ट करेंगे गिटहब पर। और गिटहब को हमको क्या करना है, रेंडर से कनेक्ट करना है। सिंपली आप क्या करें, यहाँ से जो है साइन इन करके रखें या फिर गिटहब से लॉगिन कर लीजिए। उसके बाद में गेट स्टार्ट पर क्लिक करिए तो ऑटोमेटिक यहाँ पर जो है गिटहब से कनेक्ट का ऑप्शन आपको दे देगा। तो चलिए हम क्या करते हैं, पहले प्रोजेक्ट की सेटिंग कर लेंगे। यहाँ पे आपको क्या करना है, टर्मिनल ओपन कर लेना। आपका जो भी प्रोजेक्ट है, जरूरी नहीं है कि आप ये फॉलो करें। अगर आपको ये चाहिए तो मैं डायरेक्टली जो है प्रोडक्शन ग्रेड कोड आपको दे दूंगा और आप डायरेक्टली डिप्लॉयमेंट क्लोन करके भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर क्लाइंट के अंदर हमको स्विच होना है, cd client और जो भी आपके प्रोजेक्ट का नाम है। मान लीजिए आपके पास कोई अदर एप्लीकेशन है जिसको आप डिप्लॉय करना चाहते हैं, सो उसको भी आपको क्या करना है, सबसे पहले बिल्ड देना है। और मेक श्योर जितने भी console.log statement है वो आप रिमूव कर लीजिए और उसको लोकल में अगर सही से चल रहा है तभी जो है अपलोड करिए, क्योंकि लोकल में ही सही से काम नहीं करेंगे तो फिर आप प्रोडक्शन पर उसका क्या यूज़ करेंगे। सो मेक श्योर आप लोकल एनवायरनमेंट में जो है सबसे पहले उसको चेक कर ले, टेस्ट कर ले। जब आपको लगे कि सब कुछ सही है तभी जो है आप यहाँ पर उसको होस्ट करने का सोचें। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसको बिल्ड दे देंगे। बिल्ड के लिए कमांड है npm run build। तो इससे क्या होगा, हमारे पास एक बिल्ड का फोल्डर बन जाएगा जिसको हम एक्सेस करेंगे नोड के थ्रू और डायरेक्टली उसको होस्ट करा देंगे। इतना लिख के आपको एंटर प्रेस कर देना है। तो यहाँ से जो है बिल्ड प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। ये थोड़ा सा टाइम लेता है क्योंकि बिल्ड हो रहा है, सारा का सारा कोड हमारा जो है ऑप्टिमाइज होगा। पहले क्या होता था, क्लाइंट में हमारे पास node_modules का फोल्डर है, तो ये क्या डिपेंडेंसी है और काफ़ी ज़्यादा इसका पैकेज का साइज होता है। तो ये क्या करता है, एक ऑप्टिमाइज बिल्ड हमको जनरेट करके देता है जिसमें हमको सिर्फ मिनीफाइड वर्जन कोड मिलता है। तो जैसे ये बिल्ड हो जाएगा ना, उसके बाद में हम इसको अपलोड करेंगे गिटहब पर। तो यहाँ पे हमारा बिल्ड जो है सक्सेस हो चुका है।
और यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं हमारे पास बिल्ड का एक फोल्डर बन चुका है और उसके अंदर कुछ स्टैटिक फाइल्स जो है क्रिएट हो चुके हैं। तो इस फोल्डर को हमको क्या करना है, होस्ट करना है गिटहब पर। जब भी हम रिएक्ट की एप्लीकेशन होस्ट करेंगे तो उसके साथ में हम सिर्फ बिल्ड का फोल्डर रखेंगे, अभी जो नीचे हमारे पास फोल्डर है उसको नहीं रखेंगे। तो प्रैक्टिकली देखेंगे तो और अच्छे से समझ में आएगा। अभी हो गया इसका काम। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर server.js की फाइल में कुछ चेंजेस करने हैं। क्यों? क्योंकि हमको स्टैटिक फाइल को जो है सर्व करना है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है सबसे पहले इंपोर्ट कर देंगे पाथ को। पाथ की मदद से हम क्या करेंगे, इस क्लाइंट के अंदर से जो है बिल्ड फोल्डर को एक्सेस करेंगे। तो यहाँ पे आपको जो है सबसे पहले इसको रिक्वायर करना है। मैं ES5 का यूज कर रहा हूँ, अगर आप ES6 import export syntax use कर रहे हैं तो उसकी मदद से करिए। तो यहाँ पर हम जो है रिक्वायर का सिंटैक्स यूज करेंगे, const path equal to require of path। तो ये डिफॉल्ट है, इसके लिए आपको कोई भी पैकेज जो है डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है, ये नोड के साथ में बाय डिफॉल्ट आता है। अब नीचे आप क्या करेंगे, यहाँ पर पोर्ट से पहले स्टैटिक फाइल्स को जो है एक्सेस करेंगे। कैसे करेंगे, बहुत सिंपल है। देखिए आपको लिखना है app.use, use of में क्या करना है, आपको एक्सप्रेस की मदद से स्टैटिक फाइल को जो है एक्सेस करना है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे express.static, static के अंदर हम क्या करेंगे, पाथ की मदद से बिल्ड फोल्डर को एक्सेस करेंगे। तो यहाँ पे आपको लिखना है path.join, इसके अंदर एक ज्वाइन का मेथड मिलता है जिसकी मदद से हम क्या करेंगे, उस डायरेक्टरी नेम को एक्सेस करेंगे। तो यहाँ पे आपको लिखना है अंडरस्कोर अंडरस्कोर डर नेम यानी डायरेक्टरी नेम, उसके बाद में कॉमा लगाना है, फिर स्ट्रिंग यानी सिंगल कोट्स डबल कोट्स जो भी आपको देना है तो आप दे सकते हैं, और उसके अंदर आपका फाइल का पाथ। जैसे कि हमारे केस में क्या है, क्लाइंट है, क्लाइंट के फोल्डर के अंदर जो है बिल्ड फोल्डर है, तो यहाँ पे उसको एक्सेस करना है ./client, client के अंदर बिल्ड फोल्डर। तो यहाँ पे हमने इसको कॉन्फ़िगर कर दिया। अब हमको जो है इसको एक्सेस भी करना है, तो इसके लिए एक राउट बना देंगे app.get, gate करेंगे हम क्या, सब कुछ, तो स्टार हम यहाँ पे ऐड कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पे एक फंक्शन, आप चाहे तो एरो फंक्शन भी लिख सकते हैं, मैं नॉर्मल फंक्शन लिख रहा हूँ। तो ये कॉल बैक फंक्शन है जिसमें हम रिक्वेस्ट एंड रिस्पॉन्स को रिसीव करेंगे, और उस फंक्शन के अंदर हम क्या करेंगे, रिस्पॉन्स सेंड करेंगे। res.send file, send file का हमको मेथड यूज करना है और इसके अंदर पाथ की मदद से बिल्ड फोल्डर का एड्रेस हमको बता देना है, क्योंकि बिल्ड फोल्डर में हमारे पास अगर आप नोटिस करेंगे तो एक index.html की फाइल होती है। तो जब भी HTML की फाइल आपको ओपन करना है तो मेन फाइल क्या होती है उसमें index.html, तो उसको आपको रन करना पड़ता है। तो वही पाथ हम यहाँ पर देंगे। सो आपको लिखना है path.join और इसके अंदर अंडरस्कोर अंडरस्कोर डर नेम यानी डायरेक्टरी नेम हम देंगे, कॉमा, फिर उसके बाद में ./client, client के अंदर हमारे पास है बिल्ड फोल्डर, बिल्ड के अंदर हमारे पास है index.html की फाइल। सेव कर लेते हैं इसको। तो हमारा बेसिक सेटअप यहाँ पर हो चुका है। तो आपकी जो भी एप्लीकेशन है उसमें सेम स्टेप आप यहाँ पर फॉलो करें। सबसे पहले आपको बिल्ड दे देना है क्लाइंट को, फिर उसके बाद में यहाँ पर पाथ को इंपोर्ट करना है और फिर जो है स्टैटिक फाइल्स को हमको गेट करना है। अब इस कोड को आपको जो है गिटहब पर अपलोड करना है। सो मेक श्योर आप क्या करें, सबसे पहले गिटहब पर लॉगिन हो जाइए। वहां पे हम क्या करेंगे, एक न्यू रिपोजिटरी क्रिएट करेंगे। तो मैं यहाँ से जो है लॉगिन हो जाता हूँ सबसे पहले।
लॉगिन होने के बाद आपको क्या करना है, रिपॉजिटरी पे जाना है। तो यहाँ से हम जाएंगे रिपॉजिटरी और एक न्यू रिपॉजिटरी यहाँ पर क्रिएट करेंगे। तो यहाँ से न्यू पर क्लिक करिए और इसका नाम आप वही रखिए जो आपके प्रोजेक्ट का नाम है। तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ प्रोडक्शन और इसके बाद में ये हमारी है डॉक्टर अपॉइंटमेंट सिस्टम वाली एप्लीकेशन। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ और आप चाहे तो यहाँ पर डिस्क्रिप्शन भी ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ deployment of MERN stack application, और रीडमी फाइल भी आपको ऐड करना है तो आप कर सकते हैं। मैं सिंपली इसको अभी एम्प्टी रखता हूँ और यहाँ से रिपॉजिटरी को जो है क्रिएट कर लूँगा। अब ये रिपॉजिटरी हमारी क्रिएट हो चुकी है। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर इसके अंदर जो कोड को ऐड करना है। तो कोड को कैसे ऐड करेंगे, देखिए बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पर अवेलेबल होते हैं। आप चाहे तो CLI use कर सकते हैं या फिर जो है कमांड लाइन से भी जो है आप इसको इंपोर्ट कर सकते हैं। यानी ये जो कोड है ना अपना, इसको जो है आपको होस्ट करना है गिटहब पर। और यहाँ से अगर आप विजुअल स्टूडियो कोड में भी देखेंगे तो सोर्स कंट्रोल आपको मिलता है, तो यहाँ से भी आप कर सकते हैं। इसका एक्सटेंशन आता है और गिटहब का एक्सटेंशन आता है, तो उसकी मदद से भी आप कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एक बेसिक, यानी अगर आप बिगिनर है तो वो भी कैसे कर पाए इसके लिए बता देता हूँ। आपको सिर्फ सर्च करना है यहाँ पर गिटहब डेस्कटॉप। तो ये क्या, ये एक GUI tool है, कमांड्स लिखने की जरूरत नहीं है, इसमें आपको GUI interface मिल जाएगा। तो अपने कोई भी प्रोजेक्ट को आप इजीली गिटहब पर होस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको क्या करना है, इसको डाउनलोड कर लेना है। देखिए डाउनलोड फॉर विंडोज और मैक के लिए भी अवेलेबल है। तो इसको आप डाउनलोड करें और इंस्टॉल करें। इंस्टॉल करने के बाद आपको क्या करना है, इसमें लॉगिन करना है। मैं यहाँ से ओपन करके बता देता हूँ आपको गिटहब डेस्कटॉप, और यहाँ से आपको इसको सिंपली ओपन करना है। मेक श्योर आप इसमें लॉगिन कर लें, जो भी गिटहब की आईडी है उससे आपको लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने के बाद कुछ इस तरीके से आपको इंटरफेस देखने मिल जाएगा और राइट हैंड साइड पे सारे रिपॉजिटरीज आपके शो करेंगे। यहाँ से इसको रिफ्रेश भी कर सकते हैं एक बार। और यहाँ पर हम क्या करेंगे, सर्च करेंगे प्रोडक्शन वाली रिपॉजिटरी जो कि अभी हमने यहाँ पर क्रिएट की थी। देखिए प्रोडक्शन डॉक्टर अपॉइंटमेंट, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से देखिए आपको ऑप्शन मिलता है क्लोन का, इस पर क्लिक करिए और यहाँ से आप पाथ भी सेलेक्ट कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट भी ठीक है, सी ड्राइव के अंदर जो डॉक्यूमेंट्स का फोल्डर होता है उसमें ये क्रिएट हो जाता है। तो यहाँ से हम इसको क्लोन कर लेंगे। जैसे ये क्लोन हो जाएगा तो कुछ इस तरीके से आपको देखने मिलेगा। और ये वाला ऑप्शन है ब्रांचेस के लिए, जो भी आपकी ब्रांच है आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। हमारे केस में सिर्फ एक ही मेन ब्रांच है तो इसका हम यूज करने वाले हैं। अब आप चाहे तो इसको विजुअल स्टूडियो कोड में भी ओपन कर सकते हैं या फिर बहुत सिंपल वे है कि आप इसको एक्सप्लोरर में ओपन करें। एक्सप्लोरर में ओपन करेंगे तो कुछ इस तरीके से एम्प्टी फोल्डर आपको देखने मिलेगा। तो इसमें क्या करें, आप सबसे पहले क्लाइंट के नाम से फोल्डर क्रिएट करें, क्लाइंट, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, हमारा जो क्लाइंट का बिल्ड फोल्डर है ना उसको कॉपी पेस्ट कर देंगे। तो आप क्या करें, इस पर राइट क्लिक करें, रिवील इन फाइल एक्सप्लोरर, यहाँ से हम क्या करेंगे, इस बिल्ड फोल्डर को जो है ना कॉपी कर लेंगे, कॉपी, और यहाँ पर इसको पेस्ट कर देंगे। पेस्ट कर दिया हमने, तो अभी हमारे पास क्लाइंट का फोल्डर आ चुका है। अब बाकी का सर्वर भी हमको अपलोड करना है, तो बैक करेंगे और यहाँ पर सारा का सारा कोड आपको मिल जाएगा। पहले कंट्रोल ऑल कर लें, क्लाइंट फोल्डर हमको नहीं चाहिए तो इसको अनचेक कर लें। इसी तरीके से नोड मॉड्यूल्स भी हमको नहीं चाहिए और .env की फाइल भी आपको अपलोड नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ से इतना आप कॉपी करें, वापस से इस फोल्डर में जाइए और यहाँ पर उसको पेस्ट कर दीजिए।
तो यहाँ पर ये पेस्ट हो चुका है। चलते हैं वापस गिटहब डेस्कटॉप में। तो यहाँ पर देखिए सारा का सारा डेटा आ चुका है। अब आपको सिर्फ कमिट करना है। तो कमिट कैसे करेंगे, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ फाइनल कोड और नीचे डिस्क्रिप्शन भी आप ऐड कर सकते हैं, मर्न ऐप डिप्लॉयमेंट कर देंगे इसका नाम, और कमिट टू मेन। तो ये कमिट हो जाएगा। कमिट होने के बाद में कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा। अब आप जो है इसको पब्लिश कर सकते हैं। सो इनिशियली देखिए हमारे गिटहब में अभी कोई भी यहाँ पर कोड नहीं है, देख सकते हैं आप। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से इसको जो है ना पब्लिश कर देंगे। पब्लिश पर क्लिक करिए तो यहाँ पर देखिए रिपोजिटरी में सारा का सारा हमारा कोड डिप्लॉय हो जाएगा और यहाँ पर ये सक्सेसफुल हो चुका है। अब आप क्या कर सकते हैं, वापस गिटहब में चेक कर सकते हैं, रिफ्रेश करिए तो सारा कोड यहाँ पर आ जाएगा। तो देखिए सक्सेसफुली हमारे पास आ चुका है सारा का सारा कोड। अब एक चीज हमको और करना थी जो कि हम भूल चुके हैं, पैकेज जेसन फाइल में आपको जाना है। तो रूट में हम क्या करेंगे, पैकेज जेसन फाइल में जो है ना एक और चेंज कर देंगे। यहाँ पे देखिए ये जो हमारे पास डेव की कमांड है ना, तो इसको हमने क्या किया था, यहाँ पर नोडमॉन के थ्रू जो है एक्सेस किया था। अब सर्वर पे अपने पास नोडमॉन नहीं रहेगा, तो हमको क्या करना है, इसको नोड के थ्रू जो है रन कराना है। तो उसके लिए हमारे पास क्या है, npm start की कमांड है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस कमांड को चेंज कर देंगे। यहाँ से आप इसको रिमूव कर लें, हम इसके बदले डायरेक्ट npm start की कमांड ऐड कर देंगे। सेव कर लेते हैं इसको। सेव करने के बाद आपको जो है वापस से इस फाइल को जो है ना अपडेट करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, इसको वापस से जाएंगे इस फोल्डर के अंदर और यहाँ से पैकेज जेसन फाइल को कॉपी कर लेंगे। और जो हमारे पास अभी भी डेस्कटॉप में ओपन है ना, यानी गिटहब डेस्कटॉप में ये फाइल ओपन रहेंगी, एक्सप्लोरर हमने किया था। अगर फोल्डर आपने वहां से कट कर दिया तो फिर से आप यहाँ से ओपन कर सकते हैं, शो इन एक्सप्लोरर, तो वापस से ओपन हो जाएगा। इसमें हम क्या करेंगे, प्रीवियस वाले को डिलीट कर देंगे या फिर डायरेक्टली आप पेस्ट भी कर सकते हैं और रिप्लेस कर लें इसको। ठीक है, यहाँ पर रिप्लेस फाइल डेस्टिनेशन, लेकिन बेटर वे है कि डिलीट कर दें इसको और फिर पेस्ट कर लें, तो पॉसिबिलिटी कम रहेंगी हमारे पास एरर्स की। अब देखिए यहाँ पर आपको वापस से ऑप्शन मिल जाएगा पैकेज जेसन अपडेट हुआ है करके। देखिए एक माइनस हुआ और एक प्लस हुआ, यानी ये लाइन हमने रिमूव की है और ये वाली लाइन को जो है ऐड किया है। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं अपडेटेड कर देंगे, सिंपल इतना। डिस्क्रिप्शन आप चाहे तो ऐड कर सकते हैं या फिर ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। कमिट कर देंगे, कमिट टू मेन, और वापस से इसको पुश करा देंगे। तो यहाँ पर हमारा कोड जो है गिटहब पर पुश हो चुका है। वापस चलते हैं, अब इसको रिफ्रेश करेंगे तो देखिए यहाँ पर लेटेस्ट कमिट आ जाएगा अपडेटेड। और इस पैकेज जेसन फाइल को अगर आप ओपन करेंगे तो यहाँ पे शो करेगा, देखिए npm start की कमांड। अब हम क्या करेंगे, रेंडर पे जो है लॉगिन कर लेंगे। तो लॉगिन कैसे करना है, गेट स्टार्ट पर क्लिक करिए सिंपल, और यहाँ पर गिटहब का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करिए और गिटहब से जो है आप लॉगिन हो जाइए। देखिए यहाँ पर एक्सेस मांगेगा कि आपको एक्सेस देना है या नहीं, तो यहाँ पे आप ऑथराइज कर सकते हैं। और जैसे ऑथराइज हो जाएंगे ना तो ऑटोमेटिकली जो है यहाँ पर आपको ईमेल आईडी पूछ लेगा। देखिए कंप्लीट साइन अप, इस पर क्लिक करिए तो आपका अकाउंट जो है साइन अप हो जाएगा।
एक वेरिफिकेशन ईमेल आपको आएगा, तो आपको मेक श्योर इसको जो है एक्टिवेट करना है। तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको जो है ईमेल मिल जाएगा। यहाँ पर आप क्लिक करिए तो ये डायरेक्टली इसके डैशबोर्ड पे आपको रिडायरेक्ट कर लेगा। देखिए email confirm, you are ready to go. अब यहाँ से हम क्या करेंगे, देखिए अगर आपको स्टैटिक वेबसाइट अपलोड करना है तो ये वाला ऑप्शन क्लिक करेंगे। हमारे केस में हमको जो है वेब सर्वर चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आप लिखेंगे न्यू वेब सर्विस, इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पे अब आपको क्या करना है, सबसे पहले गिटहब से कनेक्ट करना है। तो देखिए कनेक्ट अकाउंट पर क्लिक करिए। इसके बाद में जो है आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा कि आप कितना एक्सेस देना चाहते हैं इस रेंडर एप्लीकेशन को, यानी ये जो वेबसाइट है उसको आपको कितना एक्सेस देना है, सारी रिपोजिटरी का देना है या फिर सेलेक्टेड रिपोजिटरी का एक्सेस देना है। तो मैं यहाँ पे ऑल कर देता हूँ और यहाँ से आप इंस्टॉल पर क्लिक कर लीजिए। जैसे आप इंस्टॉल पर क्लिक करेंगे तो सारी रिपोजिटरी का आप यहाँ पर एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पर लेटेस्ट वाला शो कर रहा है जो कि अभी हमने क्रिएट किया था, प्रोडक्शन डॉक्टर अपॉइंटमेंट सिस्टम। तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से जो है ना कनेक्ट ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद में इस एप्लीकेशन का नाम आपको देना पड़ता है, तो मैं यहाँ पे रख देता हूँ उसका नाम डॉक्टर ऐप, और ओरिजिन जो है बाय डिफॉल्ट रख सकते हैं आप। उसके बाद में देखिए आपकी ब्रांच कौन सी मेन है, एक बार आप क्रॉस चेक जरूर करें। देखिए हमारे पास भी क्या है, मेन ब्रांच है। ये जो ब्रांच है हमारी वो मेन ब्रांच है। अगर आपके पास अदर ब्रांच में मेन कोड है तो फिर वो फाइल आपको सेलेक्ट करना है, यानी वो ब्रांच आपको चेक करना है। तो वो ब्रांच हम यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। हमारे केस में एक ही है, इसीलिए हमने मेन रखा है। और रूट डायरेक्टरी बताने की जरूरत नहीं है, ऑप्शनल है, चेक कर सकते हैं। उसके बाद में लिखा हुआ है ऑप्शनल, तो इसको इग्नोर कर देंगे हम। इन्वायरमेंट हमारा नोड है और बिल्ड कमांड बाय डिफॉल्ट ये यार्न यूज करता है। हमारे केस में जो है npm है, npm run build। और स्टार्ट कमांड हमारे पास है node server.js नहीं रहेगा, इसको कट कर देंगे। हमारे पास रहेगा npm start की कमांड। और नीचे स्क्रॉल करते हैं, देखिए फ्री टायर आपको मिल रहा है 512 MB RAM और 0.1 CPU। तो फ्री है तो शेयर्ड होस्टिंग रहेगा, तो आप इतनी ज़्यादा उम्मीद मत रखिए कि ये आपको अच्छा परफॉर्मेंस देगा। नीचे स्क्रॉल करते हैं, एडवांस में एक बार चेक कर लेते हैं। ओके, देखिए यहाँ पर एनवायरमेंटल वेरिएबल का भी आपको ऑप्शन दे रहा है, इस पर क्लिक करिए और यहाँ से आप की वैल्यू जो है ऐड कर सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, .env file में जाएंगे, हमारे पास एनवायरमेंटल वेरिएबल जितने भी है वो हमको ऐड करना है। जैसे कि पहला है पोर्ट, इसको कॉपी कर लेंगे हम, यहाँ पर पेस्ट कर देंगे पोर्ट, और पोर्ट में हमारी वैल्यू क्या थी, 8080 थी, तो ये ऐड कर देंगे। इसके बाद में एक और यहाँ पर हम क्रिएट करेंगे। जितने भी आपके पास एनवायरमेंटल वेरिएबल है आप वो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। नोड मोड है तो इसकी ज़रूरत नहीं है I think. यहाँ पर MongoDB का URL है, इसको भी कॉपी करना है। तो आपके केस में जो भी है आप वो कॉपी पेस्ट करें, मेरा कॉपी पेस्ट मत करिए, ये बंद हो जाएगा थोड़ी देर में। उसके बाद में आपको यहाँ से जो है MongoDB URL को भी कॉपी कर लेना है, कॉपी यहाँ पर हम पेस्ट कर देंगे इसका भी URL। उसके बाद में अगेन हमको यहाँ पर जो है JWT भी ऐड करना है, क्योंकि हमने JSON web token भी यूज़ किया है इसमें, तो उसके लिए हमने सीक्रेट की बनाया है, तो उसको भी हम यहाँ पर ऐड कर देंगे और उसका भी आपको जो है कोड ऐड कर देना है। तो जितने भी इन्वायरमेंटल वेरिएबल्स हैं आपके एप्लीकेशन में, जो भी आपका ऐप है उसमें हो सकता है इससे ज़्यादा हो या कम हो, तो वो सारी चीज़ें आपको ऐड कर देना है। तो इन्वायरमेंटल वेरिएबल भी हमने सेट कर दिया। उसके बाद में आप चेक कर सकते हैं health checkup, auto deploy, yes. By default इसको छेड़छाड़ मत करिए, इसको एज it is रहने दीजिए।
अब हम क्या करेंगे, क्रिएट कर देंगे यहाँ से क्रिएट वेब सर्विस। इस पर जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर प्रोसेस जो है स्टार्ट हो जाएगा और एप्लीकेशन जो है बिल्ड होना स्टार्ट हो जाएंगी। देखिए यहाँ पर प्रोग्रेस बता रहा है ना, और नीचे स्क्रॉल करेंगे तो देखिए यहाँ पर स्टेटस बताएगा, बिल्ड फेल्ड बता रहा है। ओके, तो यहाँ पे देखिए हमारा बिल्ड जो है फेल्ड हो चुका है और मैसेज भी अपने पास है मिसिंग स्क्रिप्ट ऑफ बिल्ड। तो बिल्ड ऑलरेडी हमने दे दिया था, वहाँ पे I think हमको npm install लिखना था। तो चलिए हम क्या करेंगे, इसकी सेटिंग कर लेंगे वापस से। सेटिंग के अंदर चेक कर लेंगे। नीचे आइए बिल्ड एंड डिप्लॉय में, यहाँ पर बिल्ड कमांड है ना, तो बिल्ड के बदले हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको कट कर देंगे और npm install की कमांड ऐड कर देंगे, npm install। Simply आपको इतना लिखना है, इसको सेव कर दीजिए, सेव चेंजेस। और यहाँ पर एक बार इवेंट हम चेक कर लेंगे कि ये वापस से डिप्लॉय हो रहा है नहीं। तो देखिए डिप्लॉयमेंट स्टार्ट हो चुका है। इस पर क्लिक करेंगे तो आपको कंसोल में भी बता देगा कि क्या हो रहा है। npm install की कमांड जो है रन हो रही है। वेट करते हैं अब इसके फिनिश होने का। तो यहाँ पर पैकेजेस जो है सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुके हैं और कुछ वार्निंग्स भी है। तो ये वार्निंग्स इसीलिए कि क्योंकि मैंने जो है console.log statement जो है प्रोजेक्ट में से रिमूव नहीं की थी, वो एज it is है। मेक श्योर आप जो है उतना करके रखें, प्रोजेक्ट में जो भी console.log statement है उसको रिमूव कर ले, क्योंकि हम नहीं चाहते सर्वर पर वो सारी चीज़ें एक्सपोज हो। तो मैं सिर्फ आपको डेमो दे रहा हूँ, इसीलिए जो है मैंने वहाँ से जो है console.log statement को रिमूव नहीं किया था। मेक श्योर आप जो है आपका प्रोजेक्ट डिप्लॉयमेंट से पहले जो है सारे console.log statement को रिमूव कर लें। और साथ ही में आप चाहे तो पैकेजेस को अपडेट भी कर सकते हैं। npm audit fix करेंगे तो सारे पैकेजेस जो है अपडेट हो जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर सक्सेसफुली डिप्लॉय हो चुका है। नीचे स्क्रॉल करेंगे, देखिए डिप्लॉयमेंट का मैसेज आ चुका है, बिल्ड सक्सेसफुल और starting server with npm start, और हमारा सर्वर भी स्टार्ट है। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे ना तो देखिए कंसोल स्टेटमेंट मेरे पास अवेलेबल है और पोर्ट भी यहाँ पर एक्सपोज हो रहा है मेरा। क्यों एक्सपोज हो रहा है? क्योंकि मैंने console.log statement को रिमूव नहीं किया था। अब चलिए इस एप्लीकेशन को रन कर देंगे। यहाँ पर आपको URL मिल जाएगा। इसको मैं क्या करता हूँ, न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ। ये रहा हमारा डॉक्टर ऐप और यहाँ पर सक्सेसफुली ये ओपन हो रहा है। तो मैं क्या करता हूँ, पहले यूजर से लॉगिन कर लेता हूँ। user@user.com, जो भी आपका लॉगिन पासवर्ड है, ID password है, उससे आप लॉगिन करिए। पासवर्ड भी ऐड कर देता हूँ मैं यहाँ पर और यहाँ से लॉगिन हो जाता हूँ। तो देखिए लॉगिन सक्सेसफुल का मैसेज आ चुका है और सक्सेसफुली हम लॉगिन हो चुके हैं। तो सर्वर पर सारी functionality हमारी काम कर रही है और यहाँ पर अपॉइंटमेंट्स भी आप चेक कर सकते हैं। जो हमने टेस्टिंग में की थी वो सेम सारी चीज़ें यहाँ पर शो हो रही है। इसी तरीके से अगर आपको और कुछ यहाँ पर करना है तो आप कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ से मैं इसको लॉग आउट कर लेता हूँ पहले, लॉग आउट सक्सेसफुली। अब एडमिन से भी आप कर सकते हैं, admin@admin.com या फिर a@a.com था। पासवर्ड ऐड कर देंगे यहाँ पर, लॉगिन। तो देखिए यहाँ पर ये लॉगिन हो चुका है। देख सकते हैं जॉन स्मिथ जो हमने बनाया था ना, उसमें नोटिफिकेशन भी आ रहा है, your appointment has been updated, और ये अप्रूव हो चुका है। और यहाँ पर अपॉइंटमेंट्स पर क्लिक करेंगे तो देखिए जितने भी उसके अपॉइंटमेंट्स रहेंगे वो यहाँ पर शो करेंगे कि क्या हुआ है। तो स्टेटस चेक कर सकते हैं, रिजेक्टेड, अप्रूव, और अप्लाई एज डॉक्टर भी कर सकता है ये। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर सक्सेसफुली काम कर रही है। सो I hope आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे आप MERN stack application को जो है डिप्लॉय कर सकते हैं रेंडर पर। तो यहाँ पर बहुत सारी एप्लीकेशन आप डिप्लॉय कर सकते हैं। 512 MB आपको मिल रहा है। दिल खोल के यहाँ पर टेस्टिंग वाले एप्लीकेशन जो है अपलोड कर सकते हैं। Don't expect performance, यहाँ पर आपको परफॉर्मेंस नहीं मिलेगा। कभी कभी आपकी वेबसाइट स्लो ओपन होगी या फिर कुछ टाइम के लिए ओपन ही नहीं होगी, तो ऐसा भी हो सकता है क्योंकि शेयर्ड होस्टिंग है, फ्री में यहाँ पर कुछ गारंटी नहीं रहती है। सो यही था इस वीडियो में। I hope आपको समझ में आया होगा। मैं मिलता हूँ कोई और वीडियो में।